बतादे कि बहादुरगण नगर परिशर द्वारा चोटो राम नगर के पास रेलवे की जमील पर लाखो रुपए खर्च कर पारक कर निर्मान करवाया गया था क्रीब एक वर्ष पहले बनाया गया ये पारक काफी जरजर हालत में पहुँच चुका है स्थानी निवासी इस पारे में कई बार परशाशन से गुहार लगा चुके हैं कि पारक में जो भी खामिया हैं उन्हें ठीक करवाय जाए लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही रेलवे पारक में लगाए गए बच्चों के लिए जूले वाकिंग ट्रेक के हालात बहुत खराब है और सफाई का भी बुरा हाल है जिसका आने पारक में गुमने वाले लोगों की काफी परशाशनियों का सामना करना पड़ रहा है स्थानियों लोगों ने परशाशन से एक बार फिर गौहार लगाई है कि जल से जल इन खामियों को दूर किया जाए और पारक की देख रहे कि निरंदर की जाए जिससे स्थानियों को परशाशनियों का सामना करना पड़े आने वाने समय में लोगों को रहात मिल सके बगार कि कोई यहां पर कोई समधान नहीं होता, कोई देखने नहीं आता, पारक में अगर आप देखें तो इस पारक के अंदर भी अभी अजारों लोग यहां पर डेली सुबह साम आते हैं यहां पर गूमने घरने के लिए, यहां पर बारा बार बार जाएक के कोई तक यहां पूरे परक के अंदर पूड़े का बहुत बुराल है है गुमते फिरते हैं पारकों में और यहां पर नहीं तो कोई साफ सपाई होती है और नहीं मतलब कोई देख रहे होती है हुआ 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 है